नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news twenty four और मैं हूं आपके साथ पूजा। हम आपको बता दें कि हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi ने अमेरिका में दिए गए कांग्रेस नेता rahul gandhi के बयान को एंटी नेशनल करार दिया है और उन्होंने यह भी कहा है कि बाहर जाकर घर की बात नहीं करनी चाहिए। ये लोकसभा में प्रतिपक्ष के नेता हैं, वे संसद में भी अपनी बात रख सकते हैं। यहाँ लड़े झगड़े कोई बात नहीं, विदेश में बयान देकर एंटी नेशनल काम कर रहे हैं। केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री मांझी बुधवार को रांची विवि के आर्यभट्ट सभागार में M S M I connection तथा पी एम विश्वकर्मा कार्यालय में भाग लेने के लिए आए थे। कार्यालय के बाद वे पत्रकारों के सवालों का जवाब दे रहे थे। आरक्षण समाप्त करने संबंधी राहुल के बयान पर कहा कि अंबेडकर जी ने कहा था कि हर साल दस साल पर आरक्षण की समीक्षा होनी चाहिए। इस प्रकार अब तक छह बार समीक्षा हो जानी चाहिए थी, लेकिन हुई नहीं। हम आपको बता दें कि उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस तो मंडल आयोग को लागू करने के विरोध में थी और झारखंड में हम पार्टी के चुनाव लड़ने की संभावना के बारे में कहा कि यहाँ हम देख रहे हैं, हम यहाँ चुनाव लड़ेंगे और अपना दावा अलायंस के सामने रखेंगे। केंद्रीय राज्य मंत्री शोभा करंदलाजे ने भी rahul gandhi के बयान की निंदा की। उन्होंने कहा कि वे विपक्ष के नेता संसद में हैं और भारत के विपक्ष के नेता नहीं है। भारत में हम अलग अलग दल के लोग चुनाव लड़ते हैं, लेकिन बाहर देश के मामले में हम एक हैं। वह इसे क्यों नहीं समझते हैं और बाहर में भारत को नीचा दिखा के वे क्या दिखाना चाह रहे हैं? ऐसे नेता भारत का नेता कैसे हो सकता है? कांग्रेस क्योंकि इसकी सहती है, क्या वह बाहरी देश में भी कुछ मदद चाहते हैं? बहुत दुखद है हमारे देश के खिलाफ बाहर जाकर बोलना, हम इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi ने अमेरिका में दिए गए कांग्रेस नेता rahul gandhi के बयान को एंटी नेशनल करार दिया है और उन्होंने यह भी कहा है कि बाहर जाकर घर की बात नहीं करनी चाहिए। ये लोकसभा में प्रतिपक्ष के नेता हैं, वे संसद में भी अपनी बात रख सकते हैं। यहाँ लड़े झगड़े कोई बात नहीं, विदेश में बयान देकर एंटी नेशनल काम कर रहे हैं। केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री मांझी बुधवार को रांची विवि के आर्यभट्ट सभागार में M S M I connection तथा पी एम विश्वकर्मा कार्यालय में भाग लेने के लिए आए थे। कार्यालय के बाद वे पत्रकारों के सवालों का जवाब दे रहे थे। आरक्षण समाप्त करने संबंधी राहुल के बयान पर कहा कि अंबेडकर जी ने कहा था कि हर साल दस साल पर आरक्षण की समीक्षा होनी चाहिए। इस प्रकार अब तक छह बार समीक्षा हो जानी चाहिए थी, लेकिन हुई नहीं। हम आपको बता दें कि उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस तो मंडल आयोग को लागू करने के विरोध में थी और झारखंड में हम पार्टी के चुनाव लड़ने की संभावना के बारे में कहा कि यहाँ हम देख रहे हैं, हम यहाँ चुनाव लड़ेंगे और अपना दावा अलायंस के सामने रखेंगे। केंद्रीय राज्य मंत्री शोभा करंदलाजे ने भी rahul gandhi के बयान की निंदा की। उन्होंने कहा कि वे विपक्ष के नेता संसद में हैं और भारत के विपक्ष के नेता नहीं है। भारत में हम अलग अलग दल के लोग चुनाव लड़ते हैं, लेकिन बाहर देश के मामले में हम एक हैं। वह इसे क्यों नहीं समझते हैं और बाहर में भारत को नीचा दिखा के वे क्या दिखाना चाह रहे हैं?
ऐसे नेता भारत का नेता कैसे हो सकता है? कांग्रेस क्योंकि इसकी सहती है, क्या वह बाहरी देश में भी कुछ मदद चाहते हैं? बहुत दुखद है हमारे देश के खिलाफ बाहर जाकर बोलना, हम इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। ऐसे ही तमाम खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए एक news twenty four. धन्यवाद।